Hello friends, welcome to homemaker pro. आज इस वीडियो में हम लोग veet sensitive touch electric trimmer का review देखेंगे। सबसे पहले हम इसके पैकेजिंग के बारे में बात कर लेते हैं। इसकी ट्रांसपेरेंट पैकेजिंग है। इसमें ऊपर से ही veet sensitive touch electric trimmer दिखता है और इसके पीछे वाल भी इसमें जितने अटैचमेंट हैं उन सब के बारे में डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। तो चलिए सबसे पहले जैसे कि आप देख रहे हैं ऊपर एक एरो बना हुआ है, यहाँ से हम लोग इस बॉक्स को ओपन करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें एक ELECTRIC TRIMMER है, एक अटैचमेंट है, एक बैटरी है, एक बड़ा कोम्ब है, कैप है और एक छोटा कोम्ब दिख रहा है। आइए हम लोग और डिटेल में देखते हैं। इस बॉक्स को अलग करने पर यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इस बॉक्स के नीचे भी कुछ है। इसमें एक ट्रेवल पाउच है। ये ट्रेवल पाउच जब हम ट्रेवल करें तो बहुत इजी रहता है इसमें इस ELECTRIC TRIMMER को कैरी करना। और इसमें एक इंस्ट्रक्शन शीट दी हुई है जिसमें लिखा हुआ है कि कैसे हम इसे यूज़ करें। तो इसमें टोटल आठ चीज़ें दी हुई हैं। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं इसको कैसे यूज़ करें।
और इसमें जैसा कि आप नीचे देख रहे हैं, इसमें तीन मार्क हैं, ट्रायंगल, ज़ीरो और वन। जब हमें ये बैटरी को रिमूव या फिर इसमें बैटरी डालनी हो तो हम इसको घुमा करके ट्रायंगल की तरफ लेकर के आएंगे, तब ये और पुल करेंगे तब ये ओपन हो जाएगा। अब हम इसमें बैटरी डालेंगे और फिर से बंद करेंगे। बंद करने के लिए हमें फिर से जो एक नीचे एक मार्क दिया हुआ है उसको ज़ीरो पर लेकर के आना है। ये जो इसका अटैचमेंट है इसमें दो ब्लेड्स हैं, एक छोटी ब्लेड और एक थोड़ी बड़ी ब्लेड। एक अलग से और अटैचमेंट दिया हुआ है जो अदर बॉडी पार्ट एरिया के लिए है। एक छोटा कोम्ब है, ये बेसिकली आईब्रो ट्रिमर है। जब आप जो नीचे वाला मार्क है उसको वन पे लेके आएंगे तो ये ट्रिमर स्टार्ट हो जाएगा।
ओपन करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। ज़ीरो
इस पे इस तरह से छोटा कोम्ब लगा देने पर इसमें दो तरफ से आप यूनिफॉर्म हेयर लेंथ कर सकते हैं। इसमें टू एम एम और फोर एम एम का ये कोम्ब अटैचमेंट दिया हुआ है। अगर यूज़ नहीं कर रहे हो तो ये कैप भी दी हुई है, आप इस तरह से बंद करके रख सकते हैं जिससे आपकी ब्लेड ख़राब नहीं होगी। आप इस अटैचमेंट को बदल करके दूसरा जो अदर बॉडी पार्ट के लिए अटैचमेंट दिया हुआ है उसको भी फिट कर सकते हैं। और फिर से जब नीचे वाले मार्क को वन पर लाएंगे तो ये स्टार्ट हो जाएगा।
ओपन करेंगे ओपन हो जाएगा।
ये बड़ा कोम्ब दिया हुआ है, ये भी यूनिफॉर्म हेयर लेंथ करने के लिए दिया हुआ है। इसका यूज़ आप किसी भी अदर बॉडी पार्ट में जैसे कि अंडर आर्म्स में या बिकनी एरिया में आप यूज़ कर सकते हैं। जहाँ के बाल बड़े होते हैं आप इस कोम्ब से वहाँ पे यूनिफॉर्म हेयर लेंथ आप कर सकते हो। जब हो जाए उसके बाद आप अच्छे से ट्रिम करने के लिए इस कोम्ब को निकाल दें, फिर आप केवल बिना कोम्ब के ही आप ट्रिम करें। आप इस ब्रश की सहायता से अपने जो ट्रिमर के अटैचमेंट है उसको साफ भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको अपने हाथ पर थोड़ा सा ट्रिम करके दिखाती हूँ। एक यहाँ पर मैं सिर्फ एक आइडिया दे रही हूँ जिससे कि आपको ये पता चल जाएगा कि ये अंडर आर्म्स और बिकनी एरिया के लिए कैसे काम करेगा।
जैसे कि ओपन हो गया है। ज़ीरो में।
होप आपको ये बाल दिख रहे होंगे। बाल बहुत ही महीन है, इसलिए शायद ये नज़र नहीं आ रहे हैं। अब मैं आपको upper लिप्स पे थोड़ा सा दिखाती हूँ आपको करके कि ये कैसा जाता है। जैसे कि आप देख रहे हैं, शायद थोड़े आपको यहाँ पर बाल दिख रहे होंगे। मैं जो आईब्रो वाला अटैचमेंट है उससे इस upper लिप्स को क्लीन कर रही हूँ। जो बड़ी तरफ वाला ब्लेड है उससे मैं अच्छे से क्लीन कर रही हूँ। और आप जैसा देख रहे हैं ये अच्छे से क्लीन कर रहा है upper लिप्स के लिए, तो अच्छा है, बेस्ट है। आप इस अटैचमेंट से upper lip, चिन और अपने facial hair, side burns और आईब्रो बना सकते हैं। साथ ही साथ आप फोरहेड भी बना सकते हैं इस अटैचमेंट के द्वारा। आप जैसा कि बाल शायद देख पा रहे होंगे, यहाँ के अच्छे से क्लीन हो गए हैं। अब इस तरफ भी मैं बाल को क्लीन कर ले रही हूँ। इस trimmer का एक ये फ़ायदा ये है कि आपको यहाँ पर कटने का डर नहीं रहता है और इससे ज़रा सा भी पेन नहीं होता है। होप आप देख पा रहे होंगे कि अच्छे से क्लीन हो गया है। अब हम थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र या क्रीम लगा लेंगे जिससे कि हमारी स्किन रेड ना पड़े। इस trimmer से upper लिप्स, फोरहेड बनाना बहुत ही इजी है। अनफॉर्चुनेटली मैं आईब्रो बना करके आपको नहीं दिखा पाऊँगी क्योंकि आईब्रो बनाने के लिए एक हाथ से टाइटली पकड़ना पड़ता है और फिर मैं कैमरा में शूट नहीं कर सकती थी, इसलिए मैं आपको रिज़ल्ट दिखा रही हूँ कि फोरहेड और आईब्रो बनाने पे ये देखिए कितने सारे जो बाल हैं, वो कितने सारे जो फोरहेड के हेयर हैं और आईब्रो के हेयर हैं इसने निकाले हैं। आपको मैं review ये देना चाहती हूँ कि देखिए इसमें जैसा कि ये कहा जा रहा है कि आईब्रो के लिए, upper lip, चिन और side burns के लिए, बिकनी अंडर बिकनी एरिया और अंडर आर्म्स के लिए ये है। तो देखिए आईब्रो के लिए मुझे लगता है कि थोड़ा इसमें प्रैक्टिस की ज़रूरत है। वैसे ये काम तो करता है, लेकिन शुरुआत में सभी को डर लगता है और कोई भी अपनी आईब्रो ख़राब नहीं करना चाहता है। तो मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप अपनी आईब्रो को शेप, जहाँ से भी beauty पार्लर से आप शेप दिलवाते हैं वहाँ से करा लें। उसके बाद जब एक्स्ट्रा जो हमारे छोटे बाल निकल आते हैं आईब्रो के नीचे, उसको इससे क्लीन कर लें। तो इससे क्या होगा कि आपकी आईब्रो का शेप भी बना रहेगा और आपको बार-बार पार्लर भी जाना नहीं पड़ेगा। मैंने तो ऐसा ही किया है और यकीन मानिए ये बहुत ही यूज़फुल रहा है। इससे मुझे करीब एक से डेढ़ महीने तक मुझे पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है, वरना मुझे हर हफ्ते जाना पड़ता था या फिर हर पाँच दिन के बाद मुझे जाना पड़ता था फॉर आईब्रो। तो उसके लिए ये अच्छा है और आ, जो upper लिप्स और फोरहेड के लिए तो ये बहुत ही अच्छा है। साथ ही साथ अगर आपके facial hair हैं तो आप उसको भी इससे रिमूव कर सकते हैं। ये इसमें पेन ज़रा सा भी नहीं होता है और ये बिकनी एरिया और ये अंडर आर्म्स के लिए भी अच्छा है। देखिए फिनिशिंग की बात की जाए तो ये बहुत एक्स्ट्रा फिनिशिंग तो नहीं देता है। इसमें हल्के छोटे से ए, हेयर्स जो है एकदम बारीक, अगर कोई बहुत ही ध्यान से देखे तो रह जाते हैं। अगर आपको बिल्कुल क्लीन पसंद है तो फिर ये आपके लिए नहीं है, लेकिन अगर आप हल्के से ब्लैक ब्लैक हेड्स के बराबर अगर आप बालों को रहने दे सकते हैं अपने अंडर आर्म्स में या बिकनी एरिया में, तो ये आपके लिए सही है। बेसिकली ये मुझे लगता है कि ये थोड़ा सा अगर आप जल्दी में हो या कहीं ट्रेवल कर रहे हो या फिर जहाँ पर पार्लर की सुविधा नहीं हो, वहाँ के लिए ये चीज़ें ये बेस्ट है। बट अगर आप बहुत ही क्लीन चाहते हैं तो फिर ये उतना अच्छा नहीं है। बट हाँ, ये मेरे लिए सही इसलिए है क्योंकि मुझे बहुत बारी जाना पार्लर पसंद नहीं है, तो मैं जब मुझे कहीं पार्टी में या फिर कुछ और चीज़ों के लिए अगर मुझे क्लीन बहुत चाहिए हेयर तो फिर मैं ये पार्लर ही प्रेफर करूँगी। बट अगर डेली यूज़ के लिए मैं इसको प्रेफर कर सकती हूँ। चिन एरिया के लिए मैं डेफिनेटली इसी को यूज़ करूँगी, फोरहेड के लिए भी मैं इसी को यूज़ करने वाली हूँ और आईब्रो के लिए भी मैं इसको यूज़ करूँगी। बट थोड़ा सा यही ध्यान दूँगी कि अगर शेप मैं पार्लर से बनवा लूँ, उसके बाद जो एक्स्ट्रा होते हैं वो मैं इससे रिमूव कर लूँ हेयर। और अंडर आर्म्स के लिए भी ये चल जाता है। होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.